हमने इन दोनों के बीच का डिफरेंस पूछा था, राइट? Symptoms and Signs के बीच का क्या डिफरेंस है? Symptom, symptoms of the disease are the things we feel as being wrong. ठीक है, सिम्टम्स किसको कहते हैं? Symptoms of the disease are the things we feel as being wrong. अगर हमें महसूस हो रहा है कि कुछ गड़बड़ है, हमारे शरीर में कुछ गड़बड़ है, वो क्या उसको कहेंगे हम? उसको कहेंगे सिम्टम। ठीक है, सिर्फ हम फील कर पा रहे हैं। हेडेक हो रहा है, मान लीजिए क्या हो रहा है, हेडेक हो रहा है, सर दर्द हो रहा है। क्या मुझे सर दर्द होगा तो मेरे ऑपोजिट में बैठे किसी को स-, स-, महसूस होगा, दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। तो ऐसी चीजों को हम क्या कहते हैं जो हम फील कर रहे हैं, लेकिन हमें तो हो रहा है भाई सर दर्द, हम उसको क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे सिम्टम। उसको क्या कहेंगे? हम उसको कहेंगे सिम्टम। लेकिन वही Science किसको कहेंगे? साइन वो होता है, sign of a disease are the things a doctor looks for on the basis of symptoms. अब हमने कहा कि मुझे सर में दर्द है, मुझे क्या है, हेडेक है, साथ ही साथ मुझे वॉमिटिंग सा फील हो रहा है, ठीक है, मुझे वॉमिटिंग सा फील हो रहा है, और क्या हो रहा है, वॉमिटिंग सा फील हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, वॉमिटिंग सा फील हो रहा है, फीवर है, ये सब क्या है, हमने बताया सिम्टम बताया, ठीक है, हमने क्या बताया, सिम्टम। फीवर डॉक्टर ने चेक कर लिया, एनीवेज ये सब हमने सिम्टम बताया। वॉमिटिंग जैसा फील हो रहा है उसको हम कहते हैं नोजिया, ठीक है, वॉमिटिंग जैसा फील हो रहा है, तो हमने सिम्टम बताया। उस सिम्टम के बेसिस पे अब अच्छा डॉक्टर ने कहा कि ओ ये बात है, चलो कुछ क्या खाना खाए थे, तो आप बोलोगे कि हमने समोसा खाया था। कहाँ से खाया था समोसा? अच्छे होटल से? तो नहीं, बगल जा बहुत, अ, ट्रैवल करना था तो रास्ते में मिल गया तो हमने समोसा खा लिया। ओ my goodness, हो गया आपको फूड पॉइजनिंग। ठीक है, क्या हो गया आपको, फूड पॉइजनिंग हो गया है, दवा दो, अ, और क्या चलाओ, ग्लूकोज का बॉटल चढ़ा दो, ठीक है, ग्लूकोज दे दो, राइट, ग्लूकोज दे दो, ठीक हो जाएगा। तो ये क्या है, ये डॉक्टर ने आइडेंटिफाई किया, that is called sign. ये सब चीजें किसकी तरफ इशारा कर रहा है, साइन उसको हम कहते हैं, ठीक है। ये सब चीजें किसके तरफ इशारा कर रहा है, साइन कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है, उसको हम कहेंगे साइन, ठीक है। ओके, सिम्टम किसको इंडिकेट करता है, there might be a disease, ये बताता है कि कुछ हो सकता है, और साइन कहता है कि यही डिजीज है। समझ में आ रहा है डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस। सिम्टम किसको कह रहा है, सिम्टम कह रहा है कि ये ये हो सकता है। अच्छा, सर दर्द हो रहा है, सर दर्द हो रहा है तो क्या क्या हो सकता है। नंबर वन, नींद नहीं आई होगी, स्लीपलेसनेस। दूसरा, मेंटल प्रेशर हो सकता है, मेंटल स्ट्रेस हो सकता है। तीसरा, ये, अ, आंख, आई का, आई साइट में प्रॉब्लम हो सकता है, आई साइट पे स्ट्रेस पड़ा होगा, आई मसल्स पे <clears throat> stress पड़ा होगा, ठीक है, यहाँ पे हो सकता है।
ठीक है, क्या पड़ा होगा, आई साइट पे प्रॉब्लम आया होगा, तो आई मसल्स पे स्ट्रेस पड़ा होगा,
बोलो क्लास चल रहा है। मम्मी क्लास।
ठीक है, आई मसल्स पे प्रेशर पड़ सकता है। फोर्थ पॉइंट क्या है, फोर्थ पॉइंट क्या हो सकता है, फोर्थ पॉइंट हो सकता है कि बहुत आ, आ, कोई फिजिकल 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 अटैक हो सकता है, फिजिकल अटैक के वजह से हो रहा है, यानी कोई चोट लगा हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि ब्रेन ट्यूमर हो, है ना, ब्रेन ट्यूमर हो सकता है। अब सर में दर्द हो रहा है और गूगल पे चेक करोगे तो कहेगा कि ब्रेन ट्यूमर है। अब आप पड़ जाओगे मेंटल स्ट्रेस में, सर दर्द और बढ़ जाएगा। ये क्या है? ये जस्ट सिम्टम है जो बता संभावना है कि ये ये हो सकता है, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे, तो ये बताता है सिम्टम, ठीक है, राइट। बट हेडेक सब चीज में होता है। एक बात बता देते हैं, हेडेक जो होता है ना, हर रोग में हेडेक होगा। फीवर आने वाला है, हेडेक हो जाएगा, वॉमिटिंग हो जाएगा, उसके वजह से भी हेडेक हो जाएगा। तो हेडेक हर चीज में होता है, हेडेक is common. अगर हेडेक हो रहा है इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है दया। तो उसके बाद आप चेक करोगे, तो ये चेक करोगे, क्या करोगे, ब्रेन ट्यूमर का आपको शक होगा। अगर डॉक्टर भी बकलोल निकला तो भी कहेगा अच्छा ब्रेन ट्यूमर है, चलो ईईजी करवा लो या सीटी स्कैन करवा लो, ठीक है, पीटी पेट सीटी स्कैन करवा लो, या फिर कहेगा क्या चलो ब्रेन से बायोप्सी निकाल लेते हैं, बायोप्सी करा लो, ठीक है। तो ऐसे डॉक्टर होंगे। डॉक्टर क्या करेंगे, डॉक्टर बकलोल डॉक्टर ये सारा लिख देंगे, ईईजी भी लिख देंगे, पेट सीटी लिख देंगे, बायोप्सी, पेशेंट सारा करवा लेगा, लेकिन किसी चीज की जरूरत नहीं है, मात्र हेडेक है। अगर पूछ लिया होता कि टीवी ज्यादा देखते हो, हाँ सर, रात में कब सो, कितना देर सोते हो, तो सर तीन घंटा, तो होगा नहीं सर दर्द, आराम से सो, स्लीपलेसनेस है और आई मसल्स में आई मसल में टेंशन क्रिएट हुआ है, जाकर आराम से सो, ठीक हो जाएगा। ये होता है अच्छा डॉक्टर। और होगा बकलोल क्या करेगा, जब बोलो ईजी ले लो, पेट सीटी ले लो, ईजी कराओगे चौदह हजार का बिल बन गया, पेट सीटी कराओगे पांच हजार का बिल बन गया, बायोप्सी कराओगे कितना का बिल बन गया, कम से कम तीन चार हजार का बिल बन ही जाता है बायोप्सी में भी, ठीक है, बन गया, ठीक है, बायोप्सी में। तो फोर्टीन के, फाइव के, नाइनटीन के, फोर ट्वेंटी टू, बाईस हजार का बिल बना देगा। आठ घंटा आराम से सो लेते, बाईस हजार बचा लेते, ठीक है। लेकिन नहीं, लोग क्या करेंगे, सीधे गूगल बाबा पे सर्च करेंगे, क्या हो गया भाई, सर दर्द हो रहा है, तो दिखाएगा दस चीज, उसमें सबसे जो खतरनाक रोग होगा, इंसान को लगेगा कि मुझे यही हुआ है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है, है ना। So that's what it is. आगे बढ़ते हैं, समझ में आया कि नहीं आया, बोलो।
सर एक बार एक आदमी का पेट दर्द था तो डॉक्टर प्रेगनेंसी <laughs> टेस्ट लिख दिया था। आ, ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है। एक पेशेंट, एक पेशेंट, पेशेंट छोड़िए, हमारी दीदी थी, आ, गई थी कि उनको पेट में दर्द हो रहा है, ठीक है, प्रेगनेंसी टेस्ट लिखा, प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो नॉर्मल है, मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप हो चुका है, मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं हो आ रहा है, मेंस्ट्रुएशन नहीं हो रहा है, तो जाहिर सी बात है शक गया कि प्रेगनेंसी हो सकता है। तो प्रेगनेंसी टेस्ट कराया गया, pregnancy test sir no sir male था तब भी अच्छा, वो कोई नहीं, तो प्रेगनेंसी टेस्ट हुआ, प्रेगनेंसी टेस्ट जो है नेगेटिव आया, तो प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आया तो डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने क्या किया, डॉक्टर ने पूछा ये सब चीजें, अच्छा ऐसा हो रहा है, आपके पेट में पथरी है, चले जाओ, जाओ ये दवा खाओ ठीक हो जाएगा, ऑपरेशन कर लेना अगर ज्यादा दर्द हुआ तो। ये डॉक्टर का कहना है, ठीक है। फिर वो हमसे कंसल्ट की, हमसे बोले कि क्या प्रॉब्लम है, ऐसा ऐसा डॉक्टर बोल रहे हैं। मैंने कहा अल्ट्रासाउंड हुआ है, अल्ट्रा, अल्ट्रासाउंड हुआ है? बोले कि नहीं। मतलब जिसको कहते हैं पेट में, पेट पे हम एक प्रोब लग, लगाते हैं, प्रोब होता है नीचे जेली लगाकर पूरे एब्डोमेन पे स्कैन करते हैं, ठीक है, सोनोग्राफी जिसको हम कहते हैं, ठीक है, अल्ट्रासाउंड, ठीक है। तो ये हुआ है तो नहीं हुआ है, तो बिना टेस्ट कराए डॉक्टर कैसे बोल सकते हैं कि पथरी है? हाउ? फिर से उनको दोबारा हमने अल्ट्रासाउंड कराया, उनका अल्ट्रासाउंड एकदम नॉर्मल था, प्रॉब्लम था जेनिटल इन्फेक्शन था, that's all, जिसके वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो जेनिटल इन्फेक्शन था, ट्रीटमेंट हुआ, ठीक हो गया, एंटीबायोटिक्स लिया गया, क्रीम्स लिए गए, वॉश लिए गए, ठीक हो गया, ठीक है। सो ऐसे डॉक्टरों से बचें, कॉशन, ठीक है, ऐसे डॉक्टरों से बचे रहें। चलो अक्यूट डिजीज, अक्यूट डिजीज का मतलब क्या होता है? सो हमने पढ़ लिया कि साइन एंड सिम्टम क्या है। अब हम देखते हैं कि टाइप ऑफ डिजीज, डिजीज के कितने टाइप्स हैं। तो पहला है अक्यूट डिजीज और दूसरा है क्रोनिक डिजीज। दो टाइप के डिजीज हैं यहाँ पे, ठीक है। ये based on, based on time period, time period कितना दिन तक वो डिजीज है उसके ऊपर डिपेंड करके हमने क्या किया है, डिजीज को दो हिस्से में डिवाइड किया है, ठीक है। एक है अक्यूट डिजीज, दूसरा है क्रोनिक डिजीज। अक्यूट हम किसको कहेंगे? अक्यूट, अच्छा आपको खांसी है, कितना दिन से है? तीन दिन से है, अच्छा चलो ये एंटीबायोटिक खा लो ठीक हो जाएगा, अमोक्सी, अमोक्सी ले लो ठीक हो जाएगा। ये तीन दिन का खांसी एक और दो तीन दिन हो सकता है कि रहे और ये एक वीक में ठीक हो गया। ये हो गया शॉर्ट टर्म डिजीज। क्या हो गया? शॉर्ट टर्म डिजीज, ठीक है। एक पर्सन आया, पर्सन ए, उसने बोला कि सर मुझे ना शिवरिंग टाइप का होता है, पसीने छूटते हैं, कंपन होता है, बॉडी हमारा गलने लगा है, क्या प्रॉब्लम हो सकता है?
ठीक है, क्या हो सकता है? Actually fracture is not a disease, it's not even it's not a disease, ना ही वो डिजीज है ना ही डिसऑर्डर है। फ्रैक्चर फ्रैक्चर रोग नहीं है ना ही, ठीक है, fracture is something physical trauma के वजह से हुआ है, तो वो डिसऑर्डर है, ठीक है। फ्रैक्चर इज जस्ट फ्रैक्चर, ठीक है, टूट गया है, दैट्स ऑल। अब ill due to corona is acute, क्योंकि कोरोना के वजह पड़ते हैं तो पांच दिन में ठीक हो जाएंगे। चौदह दिन का क्वारंटाइन झूठ मूठ कैसे ही होता है, लेकिन पांच दिन एक सप्ताह तक ठीक हो जाओगे, नॉर्मल हो जाओगे, ठीक है, अगर ट्रीटमेंट चला तो। तो this is acute disease, it's not chronic, it's acute. Chronic किसको कहते हैं समझ लीजिए, पूरा दोनों को एक बार अच्छे से समझ लीजिए, फिर क्वेश्चन करिए, ठीक है। पहले क्रॉनिक अभी पढ़े नहीं तब तक क्वेश्चन आ गया, तो आसानी से पहले आराम से दोनों को समझ लीजिए, अगर फिर भी डाउट रहा तब क्वेश्चन करिएगा, ठीक है। चलिए, अक्यूट मतलब शॉर्ट टर्म डिजीज। मुझे फीवर है, ठीक है, हमने पैरासिटामोल लिया और ये क्या है, अक्यूट, ठीक है। मुझे डायरिया है, डायरिया है नहीं मतलब मान लीजिए क्या है, ये क्या है, अक्यूट है, ठीक है। मुझे टाइफॉइड है, ये क्या है, ये है अक्यूट। मुझे लेकिन शुगर है, क्या है, यानी डायबिटीज है, जिंदगी भर मुझे दवा खाना है, ये क्या हो गया, ये हो गया क्रॉनिक। इसको कहेंगे लॉन्ग टर्म डिजीज। क्या कहेंगे, लॉन्ग टर्म डिजीज कहेंगे। यानी ऐसे डिजीज जो लंबे समय तक चलते हैं उसको कहते हैं लॉन्ग टर्म डिजीज और क्रॉनिक डिजीज। समझ में आ रहा है? ऐसा डिजीज जो कुछ समय के लिए है, उसके बाद ठीक हो जाओगे, कंप्लीटली परफेक्टली ऑल राइट हो जाओगे, हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा, that is your acute disease, ठीक है। समझ में आ रहा है? अब मान लो कि यहाँ पे एक नया टर्म आपके सामने है, डेबिलिटी, ठीक है। डेबिलिटी किसको कहते हैं? अक्सर कुछ कुछ ऐसे ऐसे शब्द सामने पड़ जाते हैं जिनको गूगल करना बहुत जरूरी हो जाता है, <laughs> है ना। लेकिन ये एक बहुत आसान सा शब्द है। डेबिलिटी का मतलब होता है कमजोरी। क्या होता है? कमजोरी, वीकनेस। क्या होता है? वीकनेस होता है। डेबिलिटी का मतलब क्या होता है? वीकनेस होता है।
सर कोल्ड वायरस से होता है तो एंटीबायोटिक कैसे काम करेगा? कोल्ड वायरस से हो रहा है तो एंटीबायोटिक काम नहीं करेगा, बिल्कुल काम नहीं करेगा। किसने कहा काम करेगा? हमने कहा कफ है, खांसी है, खांसी is not cold, it's cough, and cough is due to the bacterial infection, and antibiotic is very much useful in bacterial infection, right? Sir corona virus का इफेक्ट लॉन्ग टाइम तक रहता है लंग्स में, तो वो अक्यूट डिजीज नहीं, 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 ऐसा माना गया, ऐसा कोई प्रूफ नहीं है। कहते हैं लोग दस में से एक निकल गया कि लंग्स खराब हो जाता है, लंग्स ब्राउन हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। अभी तक डॉक्टर्स खुद वैक्सीन अगर इतना सारा पूरा जब जानकारी होता ही, ठीक है, जब इतना जानकारी होता ही तो अब तक वैक्सीन ही बन गया होता। अभी भी कोरोना के बारे में हंड्रेड परसेंट नॉलेज किसी को नहीं है, ठीक है। तो कोई कुछ अभी डब्ल्यू एच ओ कहेगा कि लंग्स में प्रॉब्लम हो जाएगा, लंग काम करना बंद कर देगा, कोई रिपोर्ट बता रहा था, बिल्कुल बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। कोरोना वायरस जहां तक मेरी स्टडी कहती है, जहां तक मेरा नॉलेज कहता है, कोरोना वायरस एक, और ये फैक्ट है कि ये कोरोना विरिडे फैमिली से है और ये फ्लू इन्फेक्शन है, ये नॉर्मल फ्लू है। तो जब नॉर्मल फ्लू है तो फ्लू का क्या होता है, स्वाइन फ्लू आया गया, जब तक उसके बारे में किसी को पता नहीं है कि है क्या, क्या करता है शरीर में, वो खतरनाक डिजीज है, महामारी है। लेकिन जैसे ही उसके बारे में आदमी को पता चल गया, वो एक नॉर्मल है, फ्लू से भी हल्का सा डिजीज है, हल्का डिजीज है कोरोना, ऐसा माना गया है। कोरोना is not जानलेवा, बहुत हैवी लेवल का कोई रोग नहीं है, ऐसा कहा गया है। तो इसीलिए कोरोना से लंग खराब हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता है भाई। स्मोकिंग मत करो, लंग ठीक रहेगा, ठीक है। कोरोना से खराब हो या ना हो, स्मोकिंग करोगे तो खराब हो जाएगा, ठीक है। सो don't smoke, वो चीजें हैं, ये इस बात का ध्यान रही है। तो acute disease does not result in debility, acute disease does not result in debility, ठीक है। तो ये देखो, ये acute disease does not result in debility, यानी ये बीमार वीकनेस नहीं कराएगा। क्या नहीं कराएगा? ये कमजोरी नहीं कराएगा। एग्जाम्पल क्या है? फ्लू, कोरोना वायरस एक तरह का फ्लू ही है। कमजोरी मतलब लॉन्ग टर्म कमजोरी, जितना देर डिजीज है उतना देर तक थोड़ा बहुत कमजोरी तो दिखाई देगा ही देगा। कॉलेरा, डायरिया, बॉडी का पूरा फ्लूइड अगर निकल जाएगा तो कमजोरी तो होगा ना, लेकिन बस उतने ही देर के लिए, ठीक है। कॉमन कोल्ड, कॉलेरा, डायरिया, ये सब चीजें क्या है? अक्यूट डिजीज है, ठीक है। ये सब क्या है? अक्यूट डिजीज है।
आ रही है बात समझ में? बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए आप लोग ज्यादा पैनिक बिल्कुल किसी को नहीं होना है, आप लोगों को किसी को पैनिक नहीं होना है। क्या कोरोना वायरस, कुछ नहीं है वायरस, है ना। यहाँ पे जिसको कोरोना है ना उसके साथ रहने के बावजूद किसी को कोरोना नहीं हुआ, तो corona is nothing, just a normal infection, flu infection, ठीक है, फ्लू है, नॉर्मल सर्दी खांसी जैसा ही है, है ना। तो उससे डरने की बिल्कुल भी किसी को जरूरत नहीं है। रैशेस, रैशेस जो है वो सिम्टम नहीं है, वो साइन हो सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो यहाँ पे देखो, सो यहाँ पे देखो, disease which last for long period of time, chronic disease often result in debility, यानी देखो डायबिटीज जिसको हो जाएगा उसको तो उसका तो शरीर गल जाएगा बिल्कुल भी, तो वो क्या है, वो आपको शरीर गला देगा, इलनेस मतलब कमजोरी करा देगा। ब्रोंकाइटिस हो गया, एलिफेंटाइटिस हो गया, हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन तो शरीर गलता ही है। यानी ये लॉन्ग टर्म डिजीज एक बार हो गया मतलब हो गया, जिंदगी भर के लिए एक आपको काम दे दिया कि आपको अपने अपना ख्याल रखना है, ठीक है। सर इंडिया में तो कोई पैनिक नहीं नहीं है, हर रोज चालीस हजार कोरोना पॉजिटिव आ रहे हैं, तब भी लोग मस्त घूम रहे हैं, तो क्या करें, जीना छोड़ दे भाई, घूमो ना, क्या हो गया, जिसको मरना वो मरेगा ही, क्या करना है। What is elephantitis? Elephantitis हम बताते हैं आपको क्या होता है। अनुष्का सिंह सर तो जिसे होता है वो भी तो ऑब्जर्व करता है, क्या करता है? होता है तो हो, ऑब्जर्व करता है, समझ नहीं पा रहे हैं आप, मुझे अच्छे से समझाइए क्या पूछना चाहती हैं। माइक अपना ऑन कर लीजिए।
सर रैशेस, आपने बोला रैशेस साइन है, तो जिसे होता है वो भी तो ऑब्जर्व करा है, तो वो तो एक सिम्टम भी हुआ।
हाँ ठीक है, कैसे सिम्टम हुआ? ऑब्जर्व करो तो क्या मतलब है, सिर्फ वही देख पाएगा, ऐसा थोड़ी है। रैशेस तो दिखाई देता है ना, सबको दिखाई देता है, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो खुद फील कर रहा है वो सिम्टम नहीं होगा, आई I mean mean, वो साइन नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बस साइन का ये सब चीजें जस्ट अंडरस्टैंडिंग बच्चों के लिए बता दिया जाता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग जरूरी है। साइन यानी किसी पर्टिकुलर डिजीज की तरफ वो इशारा कर रहा है ये डिजीज हो सकता है, ठीक है, that is called sign. बस इतना जान लीजिए, ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है। सिम्टम वो collection of, collection of information देगा, उसके हिसाब से आपको पता लगाना है कि कौन सा डिजीज है, ठीक है। वो क्या होगा, सिम्टम क्या है, सिम्टम पर्टिकुलर डिजीज का नहीं होता है, वो कॉमनली कुछ आपको इंफॉर्मेशन देगा और उस इंफॉर्मेशन के तहत आपको देखना है कि कौन सा साइन आ रहा है, उसके बाद आपको उसका आ, मतलब इलाज ढूंढना है, ठीक है।
आपका पेट दर्द हो रहा है तो पेट दर्द हो रहा है इसका मतलब क्या है? वो सिम्टम है, बिल्कुल सिम्टम है। लेकिन वो क्यों सिम्टम है? इसलिए नहीं कि वो पेट दर्द है तो आपको फील हो रहा है ना, इसलिए सिम्टम नहीं है, क्योंकि पेट दर्द किसी भी कारण से हो सकता है। पेट दर्द फूड पॉइजनिंग से हो सकता है, पेट दर्द अपेंडिसाइटिस से हो सकता है, पेट दर्द हेपेटाइटिस से हो सकता है, पेट दर्द आपके गैस्ट्राइटिस से हो सकता है, आपको किसी भी कारण से हो सकता है, ठीक है। तो वो पेट दर्द सिर्फ हो रहा है इसका मतलब सिर्फ आप फील कर रहे हैं इसलिए नहीं सिम्टम है, इसलिए सिम्टम है कि पेट दर्द एक किसी एक डिजीज को नहीं बता रहा है, कि डिजीज की तरफ नहीं जा रहा है, उसमें कलेक्शन ऑफ डिजीज आएंगे। बट साइन, साइन क्या है? साइन एक पर्टिकुलर डिजीज की तरफ इशारा करता है, ठीक है। That's हाँ, ऑल राइट।
Okay sir.
सो ये लॉन्ग टर्म डिजीज है, क्रॉनिक डिजीज हम किसको कहेंगे? लॉन्ग टर्म डिजीज को कहेंगे। ऑल राइट, चलो आगे बढ़ते हैं। Concept test, elephantiasis disease can have, elephantiasis can have what? Short term effect on our health, uh, no effect on our health, long term effect, sometimes bad effect on our health. कौन सा आंसर आएगा? जस्ट अभी हम देखें इसको। यस, वेरी गुड, ऑप्शन आएगा सी, लॉन्ग टर्म इफेक्ट, है ना। एलिफेंटाइटिस एग्जांपल हमने देखा अभी लॉन्ग टर्म इफेक्ट का। Yes exactly, C is the right answer. Next, अब देखते हैं कॉसेस ऑफ डिजीज। डिजीज के कारण, क्या कारण हो सकते हैं? तो पहला है, इसको हमने कॉसेस को तीन लेवल में डिवाइड किया है, primary level, secondary level and tertiary level. ठीक है, हमने क्या किया है, तीन लेवल में इसको डिवाइड किया है, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी। दिख रहे हैं हम? नहीं दिख रहे, रात हो गया ना इसीलिए ऑफ ही कर देते हैं वीडियो को। Anyways, primary level immediate cause. Primary level क्या है? इमीडिएट कॉज, तुरंत जो हो, आपको होता है, तुरंत हो जाएगा वो डिजीज। बिल्कुल भेज देंगे, बिल्कुल भेज देंगे, पीडीएफ भेज देंगे, don't worry. ठीक है, immediate cause, the cause of disease, the cause of disease may be immediate, that is first level cause, और contributory. The first level cause is the primary reason behind the development of a symptom for a disease. For example, the immediate cause of a person suffering from diarrhea is causative agent. Primary cause क्या कहते हैं? फर्स्ट लेवल, जिसके वजह से वो होता है।
तुरंत वो आपको रोग कर देगा, वो डिजीज क्या कर, तुरंत आपको बीमार कर देगा, ठीक है। ऐसा, ऐसा कॉज जो, जो तुरंत आपको बीमार कर दे, ठीक है, उसको कहते हैं इमीडिएट कॉज। कैसे? जैसा मान लीजिए कि आपने खाया समोसा, समोसा से हो गया फूड पॉइजनिंग, तुरंत पेट दर्द होने लगता है, यही आपको नीचे दे रहा है, ठीक है। आपने कुछ अजीब खा लिया, डायरिया होने लगा, तुरंत होने लगता है, है ना। That is called immediate cause और प्राइमरी लेवल। सेकेंडरी लेवल क्या है? What is secondary level? Why the person got infected with the disease? For example common cold हुआ है, affects the only some people while many people are living in the same place. Secondary level cause, कारण क्या है? तो उसका इम्यून सिस्टम कमजोर है, इस वजह से वो क्या है, उसको वो कॉमन कोल्ड हो जा रहा है बार बार, क्योंकि एक ही जगह पे हम भी रह रहे हैं, मी my self, और उसी जगह पर हमारे मैथ के फैकल्टी भी रहते हैं, लेकिन मैथ के फैकल्टी आज तक कभी उनको सर्दी नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम तगड़ा है, ठीक है, नॉन वेजिटेरियन है भाई, आज तक मुर्गा मछली खाकर सब एकदम तगड़ा रखे हैं शरीर को, ठीक है, तो इम्यून सिस्टम उनका सही है। हम बीमार क्यों पड़ते हैं? हम, हमें सर्दी हो जाता है, क्यों? क्योंकि मेरा इम्यून सिस्टम जो है वो कमजोर है। तो ये हो सकता है, this is called secondary level. एक तो वो कॉसेटिव एजेंट है जिसके वजह से बीमार पड़े, ठीक है, यस, जेनेटिक डिफरेंस के वजह से हो सकता है, जेनेटिक डिफरेंस के वजह से तो इम्यून सिस्टम भी खराब हो सकता है कि इम्यूनिटी जब जन्म से ही कम हो, है ना, ये हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, नो, नो रीजन। सो पहले तो वो रोग हुआ किसके वजह से? पहले तो रोग हुआ डिजीज कॉजिंग एजेंट के वजह से, that is called primary. और उसने क्यों अटैक किया? क्योंकि मुझे, मेरा इम्यून सिस्टम कमजोर है, इसलिए अटैक किया, that is called secondary level, ठीक है। अब देखो उसको टेरशरी लेवल में दिया है, उसको टेरशरी लेवल में दिया है, लेकिन tertiary level in the sense, आ, ये थर्ड लेवल में दिया इम्यून सिस्टम। तो सेकेंड लेवल में क्या आएगा? सेकेंड लेवल में है why the person got infected with the disease, for example common cold affects only some people while many people are living in the same place. एक ही जगह पे है लेकिन इसको नहीं हुआ, कारण तो वही हो सकता है इम्यून सिस्टम में दिया है, बट हो सकता है this is what it is, मतलब next next level of causes. पहले तो उसने इन्फेक्शन के वजह से उसको रोग हुआ, वो इन्फेक्शन क्यों उसको ही पकड़ा, ठीक है, क्यों उसको ही पकड़ा? सेम जगह पे दो लोग हैं लेकिन दूसरे को नहीं हुआ, पहले को क्यों हुआ? तो कारण ये हो सकता है कि उसका बॉडी में डब्ल्यू इम्यून सिस्टम की कमी हो गई है सिमिलरली, ठीक है। तो यह सेकेंडरी या टर्सरी लेवल <coughs> में आएगा, ठीक है। मतलब अगला अगला लेवल होता है कॉज का, <coughs> ठीक है। <coughs> एक सेकंड, इन्फेक्शियस डिजीज, दूसरा है नॉन इन्फेक्शियस डिजीज, ठीक है। एक है इन्फेक्शियस डिजीज, दूसरा है non infectious disease. Infectious disease किसको कहते हैं? जो इन्फेक्शन कॉज करे, यानी पैथोजेंस के वजह से जो हो उसको इन्फेक्शियस कहते हैं। नॉन इन्फेक्शियस किसको कहते हैं? जो इन्फेक्शन कॉज नहीं करे, यानी जो फैलता नहीं है, ये भी कह सकते हैं, जो इन्फेक्शन कॉज नहीं करता, जो किसी पैथोजन के वजह से बिल्कुल नहीं होता है। जैसे डायबिटीज हो गया, अगर पर्सन ए को डायबिटीज है तो क्या पर्सन बी को भी डायबिटीज हो जाएगा? अगर इसके साथ ये हाथ मिलाता है, एक साथ रहता है, एक ही थाली में खाना खाता है, है ना, तो क्या डायबिटीज हो जाएगा? किस करता है, है ना, हग करता है, क्या इसको डायबिटीज हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्या सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहा है, इंटरकोर्स कर रहा है, क्या हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये इन्फेक्शन के वजह से नहीं हो रहा है। एक पर्टिकुलर पर्सन का इंसुलिन कम है या ग्लूकोज कंजप्शन, ग्लूकोज सेल के अंदर यूटिलाइजेशन कम है, ब्रेकडाउन कम है, इस वजह से हो सकता है डायबिटीज। तो ये कम्युनिकेबल नहीं है, ये किसी से फैलता नहीं है, ये किसी इन्फेक्शन, किसी पैथोजन के वजह से नहीं होता है, और ये हो गया non infectious disease. Infectious disease pathogen के वजह से होता है, ठीक है। यस, एड्स इज इन्फेक्शियस, बिल्कुल एड्स इज, एड्स तो है इन्फेक्शियस छोड़िए, वो तो immune disorder, sexually transmitted disease है, बिल्कुल इन्फेक्शियस ही है, एसटीडी है, कम्युनिकेबल है, बिल्कुल कम्युनिकेबल है।
ठीक है, इन्फेक्टेड पर्सन से दूसरे पर्सन में आ सकता है, ठीक है। लेकिन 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 ये इन्फेक्शियस डिजीज के अंडर कैटेगरी में हम आ, जैसे ये छूने से नहीं फैलता है, ये सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल इंटरकोर्स से फैलता है या ब्लड ट्रांसफ्यूजन से फैलता है, ठीक है। आप लोग बात करते हैं, ठीक है, आएँगे हम इस पे। Infectious disease are the disease which are caused by microbes, ठीक है। एड्स माइक्रोब से नहीं होता है, फिर क्यों ये इन्फेक्शियस कहलाएगा? इन्फेक्शियस नहीं है, यानी ये इन्फेक्शन की वजह से नहीं हो रहा है, बट हाँ कम्युनिकेट करता है, और वो भी कम्युनिकेट तभी करेगा जब सेक्सुअल इंटरकोर्स में इन्वॉल्व होंगे और अनहेल्दी पर्सन से, यानी जिसको एचआईवी है, पर्सन ए को क्या है, एचआईवी है, एड्स है, क्या है, पर्सन ए को एचआईवी है, एचआईवी एड्स है, ठीक है। एचआईवी होने से एड्स नहीं हो जाता है, लेकिन हाँ एड्स है इसको, यानी पर्सन इन्फेक्टेड है, और पर्सन ए ने पर्सन बी के साथ फिजिकल रिलेशनशिप में है, रोज सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहा है, एक बार भी कर लिया सेक्सुअल इंटरकोर्स, तो ये अपना वायरस एचआईवी का किसको ट्रांसमिट कर देगी, ए या कर देगा ए पर्सन बी को। Until unless person A HIV infected है, पर्सन ए एचआईवी इन्फेक्टेड है लेकिन उसको एड्स नहीं है, ये भी हो सकता है। पर्सन एचआईवी इन्फेक्टेड है, पर्सन बी के साथ कांटेक्ट में है लेकिन फिजिकल कांटेक्ट में नहीं है, सेक्स में इन्वॉल्व नहीं है, हाँ हैंडशेक कर सकता है, हैंडशेक कर रहा है, ठीक है, एक ही प्लेट में खाना खा रहा है, सेम प्लेट में खाना खा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको क्या बी को एचआईवी होगा? नहीं होगा, बी को एचआईवी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सेक्सुअल इंटरकोर्स या ब्लड ट्रांसफ्यूजन यहाँ पे नहीं हो रहा है। समझ में आ रहा है? तो ये इन्फेक्शियस तभी होगा जब स्प्रेड हो गया, आस पड़ोस में आए तो तुरंत स्प्रेड हो गया, ठीक है। और माइक्रोब मेन है यहाँ पे, माइक्रोब। हाँ एड्स नेक्स्ट जनरेशन में पास कर सकता है, ठीक है। That is AIDS के बारे में क्यों बात कर रहे हैं हम अभी? अभी हम इन्फेक्शियस के बारे में बात करते हैं ना, एड्स के जब आएगा तब हम बात कर लेंगे एड्स के बारे में पूरे डिटेल में। चलो, तो इन्फेक्शियस क्या होता है? इन्फेक्शियस होता है माइक्रोब्स के वजह से जो होता है उसको हम कहते हैं इन्फेक्शियस, और वो कम्युनिकेबल होता है, ठीक है। एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कम्युनिकेट करता है, लेकिन वो माइक्रोब कम्युनिकेट करेगा और वो डिजीज कॉज करेगा, ठीक है। और वो एग्जाम्पल क्या है? फ्लू और कॉमन कोल्ड, फ्लू और कॉमन कोल्ड इसका एग्जाम्पल दे रहा है, ठीक है।
आया समझ में? आई बात समझ में? अगर हम बात करें नॉन इन्फेक्शियस डिजीज का, नॉन इन्फेक्शियस का, तो हम किसको कहेंगे? Non infectious diseases are the diseases which are not caused by the microbes. Microbes के वजह से नहीं हो रहा है, that is called non infectious. For example cancer, यहाँ पे दिया है देखो, कैंसर, आस्थमा, डायबिटीज, ये सब क्या नॉन इन्फेक्शियस है, ठीक है। Infection can not spread from one person to another, फैल नहीं सकता है, ये कभी नहीं फैलेगा, उसको क्या कहेंगे? नॉन इन्फेक्शियस कहेंगे, ठीक है। क्या कहेंगे? नॉन इन्फेक्शियस कहेंगे। आई बात समझ में? कोई दिक्कत है यहाँ पे किसी को भी? नो दिक्कत, दैट्स बढ़िया। नेक्स्ट, मच्छर इज वेरी काटिंग यार, लॉट्स ऑफ लॉट्स ऑफ मच्छर आर काटिंग, what to do, पता नहीं वेयर is mosquito coil रखा हुआ। Oh my goodness, oh my goodness, let me switch, let me switch on off पंखा। नहीं चल रहा है भाई, पंखा क्यों नहीं चल रहा है? हाँ चल जा चल जा। Okay now let's move on to the अगला पेज, ठीक है, मूव ऑन टू अगला पेज क्या है? यस, कॉन्सेप्ट टेस्ट। चलो please give me the answer. Concept test, infectious disease are the disease that can spread from an infected person to a healthy person. सही है। Which of the following can make you ill if you come in contact with an infected person? बताइए। 1 2 3 4. Uh, sneezing and coughing is the right answer. Yes, it is the right answer. आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Sneezing and coughing, correct. Okay, summary, health is a state. हम इसको नहीं देखेंगे।
Microbe which enter the body through nose are mostly likely to affect liver, heart, brain, lungs. Lungs, ठीक है, लंग्स, तो ये लंग्स है सही आंसर। नेक्स्ट, गलत आंसर है भाई, लंग्स नहीं होगा, लंग्स कैसे होगा? जापानीज एंसेफेलाइटिस हमने क्या पढ़ा था? जापानीज पढ़ा था, पहले ब्लड वेसल्स में जाएगा फिर ब्रेन को अटैक कर, ब्लड वेसल्स में जाएगा फिर ब्रेन को अटैक करेगा।
दूसरा क्वेश्चन देख रहे हैं सर।
क्या हुआ?
सर दूसरा क्वेश्चन है शायद।
क्वेश्चन दूसरा है, एक सेकंड। अच्छा अच्छा, ये सेकंड क्वेश्चन है, ओके, वही तो। Microbes which enter the body through nose are mostly attack lungs, ठीक है, लंग्स को अटैक करता है। नाउ ये देखिए, next question, organ affected in Japanese encephalitis is lungs, kidney, brain, blood vessels. पहले ब्लड वेसल्स को अटैक करेगा फिर ब्रेन में जाकर फाइनली ब्रेन को अटैक करेगा। एंसेफेलाइटिस का मतलब होता है ब्रेन अटैक, ठीक है, ब्रेन में, अ, इन्फ्लेमेशन होना, उसी को कहते हैं एंसेफेलाइटिस, ठीक है, तो ये ब्रेन को अटैक करता है। चलो नेक्स्ट है इन्फ्लामेशन, लेकिन ये हम लोग आज, अ, नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, ये हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है, ये लो-, हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। अब ये अभी पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन के लिए, इस अभी तक चैप्टर में डिजीज में कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज मुझे बताइए।
और अगर नहीं है तो you may leave please. Okay, बिल्कुल सेंड कर देंगे, डोंट वरी, डोंट वरी, बिल्कुल सेंड कर देंगे। Okay, bye bye everybody, bye, thank you for joining. अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, बाय।